उजाला डिजिटल के लिए पौड़ी से मैं मनोहर बिष्ट। आज हम जिले के मलुंड गांव पहुंचे हैं, जहां प्रदेश के शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत के जो शिक्षक रहे हैं गब्बर सिंह जी, आज उनसे मुलाकात करने पहुंचे हुए हैं। तो अब हम सीधे सर से बात करते हैं। सर नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका अमर उजाला डिजिटल में।
नमस्कार साहब, आपका भी स्वागत है।
आ, सर शिक्षा मंत्री, प्रदेश के शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत जी यहाँ आपके स्टूडेंट रहे हैं। आप बताइए कि वो कब से कब तक आपके छात्र रहे हैं?
डॉक्टर धन सिंह रावत ये लगाओ बयासी से लेकर के अट्ठासी तक, उन्नीस सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ अट्ठासी तक उन्होंने राजकीय इंटर कॉलेज चौरीखाल में अध्ययन किया है।
वो अपने छात्र जीवन में कैसे छात्र रहे?
छा, छात्र जीवन में अन्य छात्रों के अपेक्षा उनमें कुछ विशेष गुण पहले से ही नज़र आ रहे थे। शालीनता, नम्रता, सुशीलता, कार्यों के प्रति रुझान।
आ, छात्र जीवन में कभी उनके द्वारा कोई शरारत की गई हो जिस पे आपने उन्हें नसीहत दी हो, कुछ ऐसा रहा है?
बच्चों के द्वारा शरारत संबंधी काम तो होते हैं, लेकिन ऐसे मेरे देखने में तो नहीं आया है कि इस छात्र ने घर में यदि किया हो तो अलग बात है, लेकिन विद्यालय में इस तरह से शरारत की कोई हरकत नहीं की गई।
आ, वो एक अच्छे छात्र के रूप में आपके विद्यालय में रहे हैं। तो वो जब प्रदेश के शिक्षा मंत्री बने, उनके पास स्वास्थ्य महकमा भी है, तो क्षेत्र में किस तरीके की जन समस्याएं होती हैं, कभी आप उनके सामने शिकायत या सुझाव रखते हों, उस पर किस तरीके का अमल करते हैं?
हाँ, डॉक्टर धन सिंह रावत के पास विभागों का तो बिल्कुल ढेर लगा हुआ है, लेकिन जिस जब कभी भी वो इस क्षेत्र में आए हैं, जो समस्याएं चाहे गांव में हों चाहे विद्यालय के हों, तरह तरह की समस्याएं जब कभी उभरी हों, हमने उनके सामने समस्याओं को रखा है। और विभागों का तो बिल्कुल ढेर लगा हुआ है, लेकिन जिस जब कभी भी वो इस क्षेत्र में आए हैं, जो समस्याएं चाहे गांव में हों चाहे विद्यालय के हों, तरह तरह की समस्याएं जब कभी उभरी हों, हमने उनके सामने समस्याओं को रखा है और समस्याओं को का निदान करने का उन्होंने अपनी ओर से प्रयास भी किया और अभी भी प्रयासरत है।
चाहे डॉक्टर धन सिंह रावत हों या आपके अन्य शिष्य हों, इस जो आगामी पाँच सितंबर को जो शिक्षक दिवस है, उस पर आपका उन्हें क्या संदेश है?
वही जितने भी छात्र हैं अमूमन वास्तव में जब ये पाँच सितंबर शिक्षक दिवस मनाया जाता है तो विद्यालय, इस विद्यालय में ग्राम मलोन में राजकीय इंटर कॉलेज चौरीखाल में मैं जाता हूँ और छात्रों को यही सिखाता हूँ कि हमेशा अपने से बड़ों का आदर कीजिए, अपने माँ बाप का आदर कीजिए। नम्रता ही सबसे श्रेष्ठ चीज़ है। नम्रता से आपको बहुत कुछ मिल सकता है। डॉक्टर धन सिंह रावत राजकीय इंटर कॉलेज चौरीखाल के छात्र रहे हैं और बाल्यकाल से लेकर जब तक इस विद्यालय में उन्होंने पठन पाठन किया है, उनके जीवन में कहीं भी किसी तरह की उद्दंडता मुझे देखने को नहीं मिली है। ये बड़े कर्मठ थे, सुशील थे, नम्र थे, गुरुजनों के प्रति अथाह स्नेह इनके मन में था। इसके साथ ही साथ इस क्षेत्र की सम, जब भी वो इस क्षेत्र में आते हैं, क्षेत्र में आने पर उनके सामने जो कुछ भी समस्याएं रखी जाती हैं, सारी समस्याओं को वो गौर से सुनते हैं और सुनने के पश्चात कुछ समस्याओं को का तो समाधान हो चुका है, लेकिन कुछ समस्याएं ऐसी हैं जिनका समाधान होने का हमें पूरा पूरा विश्वास है। इसके साथ ही साथ शिक्षक दिवस के अवसर पर हम छात्रों को यही शिक्षा देते हैं कि हमेशा अपने से बड़ों का आदर करो, नम्रता बनाए रखो, मेहनत करते रहो। निश्चित ही दृढ़ निश्चय करके यदि आपने दृढ़ संकल्प कर लिया है तो निश्चित आपको सफलता मिलेगी।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।